तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री में हमसे क्या पूछा गया है। An object is two metre from a lens which forms an erect image one fourth exactly the size of the object, determine the focal length of the lens, what type of lens is this. तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। तो हमें यहाँ पे क्या रखा है, हमें यहाँ पे ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस रखी है टू मीटर, तो u equal to यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस का टू मीटर हो जाएगा। नेगेटिव हम यहाँ पे इसलिए लेंगे क्योंकि जो ऑब्जेक्ट है वो हमारे यहाँ पे क्या होता है, लेफ्ट साइड होता है, और जो इमेज बना रहा है वो हमारे यहाँ पे क्या बना रहा है, वर्चुअल बना रहा है। क्या बना रहा है हमारे यहाँ पे, वर्चुअल एंड इरेक्ट, मतलब सीधी बनेगी। और जो यहाँ पे मैग्निफिकेशन है वो हमारे यहाँ पे क्या है, वन बाई फोर्थ है, मैग्निफिकेशन वन बाई फोर्थ है। यहाँ पे पॉजिटिव होगा क्योंकि यहाँ पे वर्चुअल इमेज बन रही है, और जो focal length है वो हमें यहाँ पे क्या करना है, फाइंड आउट करना है। तो मैग्निफिकेशन यहाँ पे क्या है, वन अपॉन फोर है, और मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला यहाँ पे क्या होता है, m equal to v upon u होता है। M equal to यहाँ पे क्या हो जाएगा, one upon four equal to v upon u, and यहाँ पे क्या होगा हमारा u equal to four v हो जाएगा, ठीक है। और u हमें यहाँ पे कितना गिवन है, माइनस टू गिवन है, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं minus two equal to four v, and v equal to यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा, माइनस का two upon four and v equal to minus का वन अपॉन टू आ जाएगा, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, lens फार्मूला यूज़ करके हम यहाँ पे क्या निकाल सकते हैं, focal length निकाल सकते हैं। तो हम यहाँ पे करते हैं सॉल्व। तो lens फार्मूला हमारे यहाँ पे क्या होता है वो हम यहाँ पे लिख लेते हैं, using lens formula, using lens formula. Lens formula हमारा होता है वन अपॉन we minus का one upon u equal to one upon f. तो v हमारे यहाँ पे क्या है, माइनस का वन अपॉन टू, तो यहाँ पे जो v है वो हमारे यहाँ पे नीचे, तो ये हम लिखेंगे तो रेसिप्रोकल हो जाएगा, तो माइनस का टू अपॉन वन माइनस का यहाँ पे वन अपॉन you, तो माइनस माइनस यहाँ पे क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे u negative में और फॉर्मूला में भी नेगेटिव में, तो यहाँ पे प्लस का क्या हो जाएगा one upon two equal to one upon f. L C M लेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा, एंड यहाँ पे आ जाएगा माइनस का फोर प्लस का one equal to one upon f. यहाँ पे क्या आ जाएगा, थ्री माइनस का three upon two equal to one upon f, and जो focal length है क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद कितना आ जाएगा, माइनस का टू अपॉन थ्री। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, इसको डिवाइड कर लेना है। तो करते हैं यहाँ पे इसको डिवाइड, टू को किससे करना है, थ्री से करना है। तो यहाँ पे क्या होगा, zero point zero three six है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, एटीन हो जाएगा। तो यहाँ पे फर्दर सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे क्या आएगा, टू पॉइंट हमने पहले से लगा रखा है, यहाँ पे जीरो आ जाएगा एंड थ्री सिक्स जा एटीन, तो यहाँ पे क्या होगा, जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स ऐसा चलता रहेगा। तो, तो focal length हमारे यहाँ पे क्या आ जाएगा, नेगेटिव का जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स यहाँ पे मीटर में आएगा, क्योंकि यहाँ पे जो भी यूनिट ली थी वो हमने यहाँ पे क्या ली थी, मीटर में ली थी। और आप चाहे तो उसको यहाँ पे सेंटीमीटर में भी चेंज कर सकते हो। सेंटीमीटर के लिए मुझे यहाँ पे हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो हमने यहाँ पे focal length तो निकाल लिया। अब हमें यहाँ पे बताना था कौन से टाइप का lens है। तो focal length हमारे यहाँ पे नेगेटिव कौन से lens में आता है, ऑब्वियसली हमारा किस में आता है, कॉन्केव lens में आता है। तो ये हमारा कौन सा lens होगा, कॉन्केव lens होगा। तो होप आपको ये वाला आंसर भी समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।